हेलो दोस्तों, Sleepy Classes में आपका स्वागत है। डेली मेंस आंसर राइटिंग में आज हम डिस्कस करेंगे Social Audits के बारे में। Social Audit यानी कि GS2 गवर्नेंस का एक इतना इंपॉर्टेंट सेगमेंट है कि हमें हमेशा उसके रिलेटेड क्वेश्चंस के लिए तैयार रहना चाहिए। दूसरा, हमें हमेशा जब भी गवर्नेंस की बात होती है तो Social Audit से रिलेटेड केस स्टडीज़ और एग्जाम्पल्स के साथ तैयार रहना चाहिए। और मतलब अगर हम दो लेवल्स पे देखें, दो लेवल्स पे हमें Social Audit के बारे में पता होना चाहिए। एक, अगर यूनिकली उसी के ऊपर क्वेश्चन आ गया तो भी हमारे पास कम से कम 250 से 150 शब्द का आंसर तैयार होना चाहिए। और एक लेवल जहां पे हम Social Audits को as an example, as a case study, as a suggestion provide कर सके, तो उस लेवल की तैयारी हमें रखनी पड़ेगी। और बहुत सारे नए नए कंसेप्ट्स आते हैं जैसे जैसे गवर्नेंस के रिलेटेड स्कीम्स नई नई इंट्रोड्यूस होती हैं, है ना, तो वो चीज़ें तो हम इंक्लूड करते ही, इनकॉर्पोरेट करते ही हैं। लेकिन कुछ चीज़ें बहुत ही कंटेम्प्रेरी इश्यूज है, 5, 7, 8 साल से जनरली गवर्नेंस के अंदर पूछी जाती है। तो ये दोनों लेवल्स पे हमें जो है अपनी तैयारी रखनी पड़ेगी। इसी को ध्यान में रखते हुए हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। क्वेश्चन आपसे पूछ रहा है elucidate the significance of Social Audit in effective governance and discuss its limitations, suggest measures to improve the process. तीन पार्ट हैं, तीनों पार्टों को हमने जो है एड्रेस करना है यहाँ पे। लेकिन कीवर्ड्स क्या है यहाँ पे? Elucidate, discuss and suggest. Now considering the fact कि एल्यूसिडेट का मतलब एक्सप्लेन माना जा सकता है, तो ये थोड़ा सा ज़्यादा पोर्शन हमें एम्फेसाइज करना पड़ेगा आंसर में। डिस्कस, जब लिमिटेशंस डिस्कस करनी है तो सिर्फ लिस्ट आउट नहीं करनी है, बताना है कि लिमिटेशंस क्यों आ रही हैं। सजेस्ट मेजर्स में आप सिर्फ मेजर्स को एनलिस्ट कर सकते हो, मतलब 5, 6, 7, 8 मेजर्स जो आपको लगता है कि Social Audit को और बेहतर बना सकते हैं, उनको आप सजेस्ट कर सकते हो। तो ये थोड़ा सा आपने प्रपोर्शन ध्यान में रखना है जब आपने आंसर लिखना है। उसके अलावा इस आंसर में आपकी नॉलेज ही टेस्ट हो रही है और आपके करंट अफेयर्स से जुड़े या करंट एग्जाम्पल्स, रीसेंट एग्जाम्पल्स जितने आप दे सकते हो उतने बेहतर। अब क्वेश्चन Social Audit के ऊपर है, Social Audit को डिफाइन करना ही सबसे अच्छा तरीका रहेगा। Social Audit एक प्रोसेस है जहां पे सिटीजन्स असेस और मॉनिटर करते हैं गवर्नमेंट के ऑपरेशंस को ग्राउंड पे, यानी जहां पे वो इंप्लीमेंट हो रहा है उस लेवल पे। And then they utilize the findings to demand accountability from the government via public hearing system. यानी कि उस फाइंडिंग्स के जरिए ये Social Audit प्रोसेस तभी कंप्लीट माना जाएगा जब ऑडिट होने के बाद जो भी प्रोसेस, जो भी प्रोसेस के अंदर खामियां नजर आई हैं, लिमिटेशंस नजर आई हैं, वो लिमिटेशंस को लेके सरकार से सवाल पूछे जा सके और सरकार उसके लिए जवाबदेह हो। तो एक Social Audit complete, entire complete process अपने आप के अंदर होनी चाहिए, लेकिन वो हो नहीं पाता है। वही चीज हम आज लिमिटेशंस में भी डिस्कस करेंगे।
तो फाइनेंशियल ऑडिट और Social Audits में बेसिकली ये फ़र्क होता है कि फाइनेंशियल ऑडिट सिर्फ जो है आर्थिक यानी कि फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स को देखता है। मान लीजिए किसी स्कीम के अंदर, मनरेगा की बात हो रही है, कोई पर्टिकुलर फंड्स थे जो किसी एक पर्टिकुलर काम के लिए एलोकेट किए गए थे। अब उन अकाउंट्स को चेक किया जाएगा और ये देखा जाएगा कि जो एक्चुअली में फंड्स थे वो उन्हीं जगह खर्चा हुआ है या नहीं हुआ है, by the help of invoices, receipts, bills वगैरह की मदद से। और सेकेंड लेवल पे जब Social Audit होता है तो सिर्फ और सिर्फ फाइनेंसेस नहीं, ग्राउंड लेवल पे किस तरीके से काम हुआ है या नहीं उसके भी चेक करता है। फॉर एग्जाम्पल, अगर मनरेगा के अंदर बताया गया है कि कुछ एसेट्स तैयार किए गए हैं, उन एसेट्स को, एसेट्स का मतलब है मान लीजिए कोई ड्रेनेज वेल बनाया हुआ है, है ना, पॉन्ड की एक्सकवेशन हुई है उसमें पानी इकट्ठा हुआ है, या रेन वाटर हार्वेस्टिंग वेल बनाया गया है, ठीक है, डिस्चार्ज वेल बनाया गया है, या कोई छोटी मोटी सड़क बनाई गई है, उस सड़क की लेंथ जाके देखनी है ऑन द फील्ड, क्योंकि ऑन ग्राउंड होगा ऑडिट। उस सड़क के ऊपर जितना खर्चा हुआ है, माने फाइनेंस तो इसके अंदर इंक्लूड होता है, होगा ही होगा Social Audits के अंदर, और साथ ही साथ ये भी देखा जाएगा कि क्वालिटी क्या है काम की, what is the quality of the work, everything A to Z चीजें जो है वो चेक की जाएगी। तो ये Social Audit थोड़ा सा ब्रॉडर कंसेप्ट है, ब्रॉडर चीजें देखता है, सिर्फ और सिर्फ फाइनेंसेस आर्थिक चीजें नहीं देखता है किसी भी गवर्नमेंट प्रोग्राम के अंदर। Now why Social Audits are significant, क्यों सिग्निफिकेंट है? क्योंकि सबसे पहले ये पॉलिसी बनाने में मदद करते हैं। तो stage of first stage is policy formulation, क्योंकि हमें पता लग जाता है लोगों के पार्टिसिपेशन से कि क्या इश्यूज उनको तंग कर रहे हैं। किसी पर्टिकुलर विलेज के अंदर, किसी पर्टिकुलर डिस्ट्रिक्ट के अंदर किस चीज़ की ज़्यादा प्रॉब्लम है, इरिगेशन वाटर की ज़्यादा प्रॉब्लम है, सैनिटेशन की प्रॉब्लम है, वेस्ट डिस्पोजल की प्रॉब्लम है, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रॉब्लम है, इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम, क्या प्रॉब्लम है वो एग्जैक्टली पता लगता है। तो सोशल वेलफेयर स्कीम्स और पॉलिसीज बेहतर बनाई जा सकती हैं। दूसरा, और हमने इसमें यूज करना है इफेक्टिव गवर्नेंस। जब हम गुड गवर्नेंस की बात करते हैं तो गुड गवर्नेंस के कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स होते हैं, जैसे transparency, accountability, responsive government, consensus oriented government, equity and inclusiveness. तो ये सारी चीजों को अपने आंसर में इनकॉर्पोरेट करेंगे तो बेहतर कनेक्ट कर पाएंगे Social Audit और गुड गवर्नेंस या इफेक्टिव गवर्नेंस के साथ साथ। तो पार्टिसिपेटरी फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट होती है, क्यों? क्योंकि Social Audit आमतौर पे ग्राम सभा के द्वारा करवाया जाता है, और जो हमारा पंचायती राज सिस्टम एनविसेज किया गया था seventy third, seventy fourth, basically seventy third constitutional amendment act of 1992 में, उसमें ग्राम सभा को काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस या महत्व दिया गया था। That has been mentioned as a body that is inclusive of the 18 plus eligible voters of a village. तो एक विलेज पंचायत के रीजन के अंदर जितने भी 18 प्लस से ज्यादा लोग एलिजिबल वोटर्स हैं वो ग्राम सभा का पार्ट हैं। तो उनकी participation participatory form of government बनाती है। Participatory governance is a aspect और characteristic of a good governance. तीसरा, इंक्लूसिव ग्रोथ, क्योंकि सबकी सहमति से फैसले लिए जाते हैं, इसलिए ऐसा भी होता है कि मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज, जो कम्युनिटीज शायद आमतौर पे रह जाएं, S Cs, S Ts, O B Cs, women, physically disabled, ठीक है, चिल्ड्रन, ये कुछ वल्नरेबल सेक्शन जो है सोसाइटी के, ट्रांसजेंडर्स, ठीक है, तो हो सकता है कि अगर हम टॉप डाउन पॉलिसी मेकिंग करें, इन लोगों की सुनवाई ना हो जन सुनवाई के थ्रू, तो फिर हम ये कह सकते हैं कि शायद पॉलिसीज इनके लिए ना बने। लेकिन अगर हम Social Audits करते हैं स्कीम्स का, तो मैं उसमें क्रिटिसिज्म डाल सकता हूं। मान लीजिए कोई स्कीम है जो घर बना रही है, प्रधानमंत्री आवास योजना के अंदर घर बना रही है, उसमें मैं ये कह सकता हूं कि भाई ये तो पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज के लिए एक्सेसिबल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं बन रहा है, तो that means कि इंक्लूसिव ग्रोथ इसमें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। करप्शन को रोकने में बहुत ज़्यादा प्रभावशाली ये रोल प्ले कर सकता है। हमने रिसेंटली देखा कि झारखंड के अंदर मनरेगा फंड्स के को लेके there was a certain scam in which certain officials were also involved. उसके अंदर ईडी जो है, एनफोर्समेंट डायरेक्टोरेट है, रिसेंटली जो है वो इन्वेस्टिगेशन कर रही है। बट उससे पहले उससे पहले जनवरी 2022 में Social Audit यूनिट्स जो थे झारखंड के, उन्होंने बहुत सारी रिपोर्ट्स निकाली थी, जिसको इंडियन एक्सप्रेस न्यूज़पेपर ने भी छापा था, और उसमें बहुत सारे कामों में डिस्क्रिपेंसी नजर आई थी, इरेगुलरिटी नजर आई थी। एग्जाम्पल के तौर पे झारखंड के अंदर मनरेगा रिकॉर्ड्स के अंदर, यानी कि जो रोल होता है मस्टर रोल, जिसमें आप लिखते हो कि कौन हमारे मनरेगा के अंदर आ, काम कर रहा है, वर्कर्स कौन कौन है, 1.6 लाख वर्कर्स लिस्टेड थे, बट 75% जो थे जब ऑन साइट देखा गया तो वो साइट पे काम नहीं करते हुए पाए गए। 75%, 3/4। तो ये बहुत बड़ा अमाउंट है। इनकी वेजेस भी रिलीज हुई होगी, अब वेजेस रिलीज हुई है और जब ये साइट पे पाई नहीं गए हैं तो इसका मतलब कुछ ना कुछ डिस्क्रिपेंसी है। करप्शन को आइडेंटिफाई करने के लिए बहुत अच्छा एक Social Audit यूनिट का कंट्रीब्यूशन यहां पे देखने को मिला। ह्यूमन कैपिटल को फ्यूचर के लिए बनाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जो लोग Social Audit के प्रोसेस के अंदर एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, एक तो वो रिस्पॉन्सिबल सिटीजनरी का पार्ट बनते हैं, दूसरा वो एजुकेट होते हैं पब्लिक पॉलिसी मेकिंग के अंदर, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर, तो आगे जाके उनकी और रुचि बढ़ सकती है। मान लीजिए 18, 19, 20 साल का युवक है जो Social Audit की प्रोसेस के अंदर इन्वॉल्व है और उसे पता लगता है कि सो एंड सो डिस्क्रिपेंसीज हो रही हैं और उसके इंप्रूव करने के लिए उसके पास कुछ सजेशंस है, तो इसका मतलब that person is very much welcome to handle future responsibilities. अब वो चाहे डायरेक्ट राजनीति में, पॉलिटिक्स में जाके हो या कुछ रिसर्च वर्क करके, स्टडी करके किसी और तरीके से वो पब्लिक सर्विस में आना चाहता हो, आपके एक बेस, एक बैकग्राउंड बन जाता है। और क्योंकि हमारी बहुत ज़्यादा प्रपोर्शन ऑफ पॉपुलेशन यंग है, उनके लिए एक बहुत अच्छा अपॉर्चुनिटी है to be trained in human capital. अब लिमिटेशन क्या होते हैं Social Audit प्रोसेस के? सबसे पहले लिमिटेशन ये है कि क्योंकि पूरी कंट्री में कोई एक सिंगल कानून नहीं है जो Social Audit को मैंडेट करता हो, इस वजह से ये पूरी कंट्री में यूनिफॉर्मली अप्लाई नहीं होता है। तो कई स्टेट्स ऐसे हैं जहां पे ये स्कीम्स के अंदर Social Audit किया जाता है, कई स्कीम्स के अंदर नहीं किया जाता है। फॉर एग्जाम्पल मेघालय ने तो 2017 में अपना एक कानून बना दिया था Social Audit की जो भी स्टेट गवर्नमेंट की स्कीम्स होगी उनका Social Audit किया जाएगा, और उसके लिए Social Audit के लिए अथॉरिटीज भी बना दी थी। लेकिन हर स्टेट में ऐसा नहीं है, तो लैक ऑफ यूनिफॉर्मिटी एक बहुत बड़ा कारण है। दूसरा, डिसफंक्शनल Social Audit यूनिट्स। तो इस, अ, इस प्रोसेस के अंदर अब क्योंकि ग्राम सभा को आपने Social Audit में इन्वॉल्व करना है, लेकिन जो मीटिंग्स होगी ग्राम सभा की उसको कंडक्ट करने के लिए, टेक्निकल एक्सपर्टीज को हायर करने के लिए, टेक्निकल एडवाइस लेने के लिए आप सारी ग्राम सभा को बार-बार नहीं बुलाओगे, आप Social Audit यूनिट्स बनाओगे। अब वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पे भी हो सकते हैं और वो आपके रीजनल लेवल पे भी हो सकते हैं और स्टेट लेवल पे भी हो सकते हैं। State, district and regional level के Social Audit यूनिट बना सकते हो। अब कई स्टेट्स के अंदर ये Social Audit यूनिट बनाए ही नहीं गए थे। एक्चुअली Social Audit को जो सबसे पहला कानून जिसने कहा था कि Social Audit को आपने कंपल्सरली करना है वो मनरेगा था, sorry human national rural employment guarantee act जो एक्ट था, उस एक्ट के अंदर कहा गया था। उसके बाद से कुछ और स्कीम्स में भी इसे लागू किया गया। तो ये Social Audit यूनिट्स कई स्टेट्स के अंदर बनाए ही नहीं जाते, और अगर बनाए जाते हैं तो इनके पास फाइनल पावर्स नहीं होती हैं कुछ भी करने की। मान लीजिए अब इनको इन्होंने कोई ऑडिट किया, ऑडिट की कुछ 10-12 फाइंडिंग्स आई इनके पास, ये 10-12 फाइंडिंग्स ये स्टेट गवर्नमेंट को आगे सौंप देंगे in case this is a state government issue. तो स्टेट गवर्नमेंट को सौंपने के बाद इनका काम खत्म हो जाता है। They do not have any authority to impose any fine, to allocate any funds, to allocate any man power. तो क्योंकि ये सिर्फ रिकमेंडेटरी बॉडी की तरह काम कर रहा है तो ये एक डिसफंक्शनल एस्पेक्ट है। तीसरी चीज क्या है, पब्लिक अवेयरनेस। लोगों को पता ही नहीं है, जनता को पता नहीं है, आम लोगों को पता नहीं है कि Social Audit से क्या होता है, कैसे उसमें पार्टिसिपेट करना है, क्योंकि इसका प्रचार प्रसार ज्यादा नहीं किया गया है, और अगर किया गया है तो वो लोगों तक नहीं पहुंचा है। चौथा, फॉलो अप एक्शन। वही मैंने जो बात की, recommendations and reports of social audits, they are not acted upon. कई स्टेट्स के अंदर मनरेगा फंड में डिस्क्रिपेंसी फाइंड आउट की गई, लेकिन उन ऑडिट रिपोर्ट्स के ऊपर एक्शन टेकन रिपोर्ट नहीं देखी जा रही है। That is a big problem. क्यों ऐसा क्यों हो रहा है? रूट कॉज यही है कि कानून नहीं है उसको लेके कोई। आखिरी में गवर्नमेंट की ऑफिशियल्स कई बार दिखाते हैं less interest, lack of interest in social audits. तो अकाउंटेबिलिटी रिसर्च सेंटर नाम की एक संस्था है जिसने जिसके डेटा के हिसाब से आंध्र प्रदेश और Telangana, although these two are the states which are the best performing states in terms of social audit, सबसे बढ़िया परफॉर्म करते हैं, लेकिन 21% यहाँ पे Social Audit पार्टिसिपेंट्स ऐसे थे जिनके हिसाब से पब्लिक ऑफिशियल्स उनकी सहायता नहीं करते, उनको सपोर्ट नहीं करते। अब आप अगर Social Audit को सक्सेसफुली कंडक्ट करना चाहते हो तो पब्लिक ऑफिशियल्स को लोगों की, ग्राम सभा के अंदर मेंबर्स की, पंचायत के साथ कोऑपरेट करके काम करना पड़ेगा, उनको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करनी पड़ेगी जिस तरीके की इंफॉर्मेशन भी वो डिमांड करते हैं। तो ये बहुत ही बड़ा इशू है कि गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की तरफ से ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं आता है, शायद इसलिए भी क्योंकि कई गवर्नमेंट ऑफिशियल्स हो सकता है कि उनके Social Audit करने के बाद कुछ ना कुछ डिस्क्रिपेंसी सामने आए। और भी इश्यूज हैं, डेटाबेस या डेटा नहीं है प्रॉपर, एक सेंट्रलाइज्ड या डिसेंट्रलाइज्ड लेवल पे कहीं पे भी डेटा हमारे पास मैनेज नहीं है Social Audits का। लोकल बॉडीज, पंचायत के साथ इंटीग्रेशन नहीं है, है ना, उनके साथ कोलैबोरेशन पार्टनरशिप में हम Social Audit नहीं करवा पा रहे हैं कई स्टेट्स के अंदर।
अब आखिर में आपसे पूछा था मेजर्स टू इंप्रूव, इसमें आप एनलिस्ट कर सकते हो क्योंकि आपकी वर्ड लिमिट काफी हद तक एग्जॉस्ट हो चुकी होगी पहले दो पार्ट ऑफ द आंसर के लिए की वजह से, तो आप इसके अंदर इंप्रूवमेंट के मेजर्स लिख सकते हो, मतलब सिर्फ सजेशंस दे सकते हो, उनको एक्सप्लेन करना, एक्सपेंड करना जरूरी नहीं है। तो आप पहले सजेशन दोगे कि Social Audit को स्टैंडर्डाइज कर दो, यूनिफॉर्म कर दो पूरे इंडिया में, और लीगल बैकिंग दे दो, ये कानून बना दो Social Audit जैसे मेघालय ने बनाया। यहाँ पे आप लिख सकते हो like Meghalaya has enacted a law in 2017। दूसरा, Social Audit यूनिट्स को फंड्स दो, फंक्शंस दो, फंक्शनरीज दो, ठीक है। मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट ने 2012 की रिपोर्ट में अपने कहा था, बहुत पुरानी रिपोर्ट है बट फिर भी आप साइट कर सकते हो, कि कम से कम एक परसेंट या दो परसेंट जो बजट का होना चाहिए मनरेगा का, वो Social Audit यूनिट्स के खर्चे के ऊपर होना चाहिए एटलीस्ट। वो अब 0.5% से भी कम इस टाइम पे हो रहा है। Extending to private entities, private entities जो पब्लिक गुड्स प्रोवाइड करती है, जैसे अब डिस्कॉम्स जो हैं, डिस्ट्रीब्यूशन, इलेक्ट्रिसिटी डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, बहुत सारी प्राइवेट एंटिटीज भी मार्केट में एंटर कर गई हैं, पब्लिक गुड्स की सप्लाई के अंदर इन्वॉल्व है, इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई के अंदर इन्वॉल्व है, वाटर की सप्लाई के अंदर इन्वॉल्व है, उनको भी Social Audit के अंडर लाना चाहिए, सिर्फ गवर्नमेंट स्कीम्स को नहीं। चौथा चीज आप बोलोगे कि मॉनिटरिंग और प्यूनिटिव नेटवर्क, यानी कि जो Social Audit के अंदर पनिशमेंट है, मतलब उसी कानून के अंदर आप लिख दो कि भाई साहब अगर यहाँ यहाँ डिस्क्रिपेंसी पाई जाती है तो सो एंड सो एक्शन इस वगैरह एक्ट के अंदर लिया जाएगा, ताकि क्लैरिटी बनी रहे, क्लैरिटी बनी रहे कि भाई अगर हमने कोई फाइंडिंग की है तो उसका परिणाम भी हमें देखने को मिलेगा। टेक्नोलॉजी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें। लोगों को जो है डिजिटल साक्षरता अभियान के अंदर लोगों को ये भी सिखाएं कि टेक्नोलॉजिकली या डिजिटली कैसे आपने मॉनिटर करना है फंड्स, फंक्शंस, फंक्शनरीज को, स्कीम्स को। स्कीम्स के डैशबोर्ड जो आ रहे हैं आजकल, कुछ ट्रांसपेरेंसी दिखाई जा रही है, उसको लोकल लेवल पे कैसे आपने मॉनिटर करना है, और ये भी बताना है लोगों को कि कैसे बचें to from the you know manipulation of the data. तो ये बहुत मुश्किल काम है, लेकिन ये काम आपको कैरी ओवर करना पड़ेगा ताकि लोग जो है, सिटीजन जो है एम्पावर्ड हों। ट्रेनिंग प्रोग्राम फॉर ग्राम सभा, ये इसीलिए मैंने कहा ट्रेनिंग प्रोग्राम होने चाहिए ग्राम सभा के सभी मेंबर्स के लिए, पंचायत के सभी मेंबर्स के लिए। Information education communication IEC campaigns ये कंडक्ट करने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ताकि सबसे पहला स्टेप ये है कि अवेयरनेस क्रिएट हो कि Social Audit होता क्या है। दूसरा स्टेप ये है कि Social Audit कंडक्ट करने के क्या फायदे, क्या नुकसान हो सकते हैं, और तीसरा कि Social Audit करना कैसे है, उसमें आपने पार्टिसिपेट कैसे करना है। तो ये सारी चीज़ें आपको लोगों को बतानी होगी through the decentralise programme. Monthly एक एक सेशन आप ले लिया करो। तो दीज मेजर्स, अगर ये मेजर्स करते हैं हम तो full potential of Social Audit पूरा हो सकता है। तो अमृत काल ऑफ इंडिपेंडेंस में हम गांधीयन एथॉस ऑफ स्वराज के थ्रू जो है एंटर करेंगे। गांधीयन एथॉस ऑफ स्वराज जो है वो लोगों के सशक्तिकरण के बारे में है, लोगों की एम्पावरमेंट के बारे में है, सिटीजन्स की एम्पावरमेंट के बारे में है, और Social Audit उसका एक बहुत बड़ा टूल है। तो दोस्तों इसके साथ ही आज की जो डिस्कशन है वो खत्म होती है। आप से नेक्स्ट सेशन के अंदर मुलाकात होगी। Thank you.